Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। धन्यवाद देते हैं प्रभु को आज का दिन दिखाने के लिए। एक और सुबह, एक नया दिन परमेश्वर ने हमारे जीवन में जोड़ दिया। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें क्योंकि हमारा प्रभु इसी योग्य है। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey एक नया संदेश लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आज का जो संदेश है वो हमारे जीवन से इस प्रकार से जुड़ा हुआ है जो बहुत महत्वपूर्ण है। तीन बातें ऐसी मैं आज आपको वचन से सिखाऊंगा, बताऊंगा और उस पर ध्यान केंद्रित करवाऊंगा कि यदि ये तीनों काम हमने कर लिए तो हमें सफलता से कोई नहीं रोक सकता, हमें आशीष से कोई नहीं रोक सकता और हमारे हमें आनंद जीवन से कोई नहीं रोक सकता। ये ऐसे तीन, तीन वचन हैं, तीन बातें हैं बाइबल की ऐसी जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका जीवन भी खुशहाल बने, आनंदित बने, निरोग बने, बेहतरीन बने, बेशकीमती बने, बहुमूल्य बने, तो आप आज के वचन को ज़रूर सुनिए और इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि और भी लोग इस बात को जान सके। और यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नया वीडियो तुरंत आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए और मुझे बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। Praise the Lord. मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है True Pearls, यानी कि बाइबल के सच्चे मोती। आज उसमें एक सवाल है कि बाइबल में तीन लोग ऐसे हैं जो जीवित उठा लिए गए, वो कौन है? बाइबल में तीन लोग हैं ऐसे जो जीवित उठा लिए गए, यानी कि उन्हें जीवित स्वर्ग में बुला लिया गया, वो कौन है? वो तीन लोग कौन है? जानते हैं तो लिख दीजिए डिस्क्रिप्शन में, अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है आज के वीडियो का, उसे क्लिक कीजिए और जान जाइए कि वो तीन लोग कौन हैं। अगर जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन में नहीं, कमेंट सेक्शन में आकर लिखिए कि ये तीन लोग ये हैं। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी इस मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के महत्वपूर्ण वचन को मैं शुरू करना चाहूँगा। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूँ, तेरा शुक्र करता हूँ, तेरी तारीफ और बड़ाई करता हूँ आज का दिन दिखाने के लिए, आज के वचन के लिए विनती करता हूँ। प्रभु इस वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को और मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को आज देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, बांझपन, कर्जे और प्रभु जी मनमुटाव घरों से, और प्रभु जी हर एक प्रकार की कमी घटी और प्रभु जी बेरोजगारी अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे। जो लोग घर से दूर हैं, चले गए हैं, नाराज होकर गए हैं या वैसे ही खो गए हैं, उन सबको उनके घरों में वापस लेकर आ प्रभु, ताकि तेरे बच्चे तुझे धन्यवाद दे सकें। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो आज का जो संदेश है वो हमारे जीवन से किस प्रकार से जुड़ा हुआ है। पूरी बाइबल हमारे जीवन से जुड़ी है वैसे तो, लेकिन ये वचन ऐसा है कि इसको अगर हम समझ लें, ऐसा ही अगर हम करना शुरू कर दें तो हमारी ज़िंदगी का रुख ही बदल जाएगा, रास्ते बदल जाएंगे, समीकरण चेंज हो जाएंगे, परिस्थितियां चेंज हो जाएंगी, सब कुछ नया हो जाएगा। Praise the Lord. तो ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि जब हम चलते हैं अपने जीवन की राह पर, क्योंकि जीवन के रास्ते बहुत सारे हैं। एक रास्ता हमें पाप की ओर लेकर जाता है, एक रास्ता हमें पुण्य की ओर लेकर जाता है, एक रास्ता अंधकार में, एक रास्ता ज्योति में, एक रास्ता ठोकर खिलाता है, एक रास्ता हमें ऊंचे पर पहुंचा देता है। बहुत सारे रास्ते हैं जीवन में, लेकिन सही रास्ता किसको मिलता है ये सोचने की बात है, ये समझने की बात है, जानने की बात है। और ये सारी बातें कौन बताता है हमको? परमेश्वर का जीवित वचन। Praise the Lord. तो सही मार्ग, सही रास्ता हमें कौन बताता है, ये आज हम बाइबल से जानेंगे। जब हम यशायाह नबी की पुस्तक में पढ़ते हैं, उसका तीस अध्याय और उसका इक्कीस पद, तो देखिए वहां लिखा क्या है। यहाँ लिखा है कि जब कभी तुम दाहिनी व बाईं ओर मुड़ने लगो, यानी कि एक टी पॉइंट आता है हमारे जीवन में, जब हम टी पॉइंट पर आते हैं, ऐसा राह, ऐसे रास्ता जिसे कहते हैं कि दो राह पर आकर अटक जाना, डबल माइंडेड हो जाना कि इधर जाएं या उधर जाएं। तो यहाँ ध्यान से सुनिए, बहुत से बार हमारे जीवन में ऐसे, ऐसा समय आता है कि हम दो राहें पर आकर खड़े हो जाते हैं, टी पॉइंट पर आकर खड़े हो जाते हैं कि इधर मुड़े या हम इधर मुड़े। तो ये बड़ी समस्या का सामना हमें करना पड़ता है उस समय कि हम करें तो करें क्या। ऐसे समय पर परमेश्वर का वचन हमें सांत्वना देता है। एक बात यहाँ पर लिखी है, मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। यहाँ लिखा है, जब कभी तुम दाहिनी या बाईं ओर मुड़ने लगो तब तुम्हारे पीछे से ये वचन तुम्हारे कानों में पड़ेगा, वचन तुम्हारे कानों में पड़ेगा कि मार्ग यही है, इसी पर चलो। ये मार्ग है या वो मार्ग है, वो हमें उसी समय बताया जाएगा। कौन बताएगा? प्रभु परमेश्वर। Praise the Lord. हमारे कानों में आवाज़ आएगी, बेटा ये रास्ता सही नहीं है, आप इधर मुड़ जाओ।
मेरे जीवन में इस बात की बहुत बड़ी गवाही है। उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि जब मैं टी पॉइंट पर आकर खड़ा हो गया था तब परमेश्वर ने कहा बेटा इस दाहिनी ओर मुड़ जा, और जब मैं दाहिनी ओर मुड़ गया तो बहुत बड़ा काम परमेश्वर ने मेरे जीवन में किया। तो हम देखते हैं इब्रानियों 3 अध्याय और उसके 7 पद में लिखा है कि आज यदि तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो। तो हम तैयार रहें परमेश्वर के शब्द को सुनने की। जब हम दोराहे पर आ जाते हैं, टी पॉइंट पर आकर खड़े हो जाते हैं, डबल माइंडेड हो जाते हैं, सोचते हैं करें तो करें क्या, जाएं तो जाएं कहाँ। बहुत से लोग सोचने बैठ जाते हैं, बहुत से लोग ये करते हैं कि किसी तरह से कोई हमें समझा दे, क्योंकि मनुष्य पर भरोसा चला जाता है। फिर मनुष्य क्या करते हैं, भटका देते हैं कि इधर चले जाओ, उधर चले जाओ, भूत सिद्धि वालों के पास चले जाओ और जादू टोना करने वालों के पास चले जाओ। लोग हमें भटका देते हैं रास्ते से। हमें शब्द सुनना है तो परमेश्वर का। देखिए 3 वचन में आज आपको ऐसे समझाने जा रहा हूं जो हमारे रास्ते को सीधा बना देंगे। ठीक है, आइए उसी वचन पर चलते हैं। निकालेंगे नीति वचन की पुस्तक है और उसका 3 अध्याय और उसका 5 और 6 पद, ये 2 पद हैं। इनमें 3 बातें ऐसी हैं जो हमारे जीवन को पलट के रख देंगी, हमारे जीवन को बदल के रख देंगी, बशर्ते कि जैसा यहाँ लिखा है वैसा ही हम करें। सुनिए क्या लिखा है। पहली बात लिखी है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, पहली बात। दूसरी बात लिखी है वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना, दूसरी बात। और तीसरी बात लिखी है उसी को स्मरण करके अपने सब काम करना, सब काम करना। और आखिर में लिखा है तब वो तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। अब इसको हम विस्तार से जानेंगे, ध्यान से सुनिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, छोड़कर मत जाइए, पूरा संदेश सुनिए, उसके बाद आप स्विच ऑफ कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं। <clears throat> यहाँ लिखा है तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि जब हम बाइबल को खोलते हैं और जब हम बाइबल को पढ़ते हैं, उसमें जहाँ पर भी तू, तुम, तुम्हारे, तेरे या तेरा शब्द आया है, वहाँ पर वो वचन आपसे बात कर रहा है जब आप बाइबल को पढ़ रहे हैं। यहाँ पर लिखा है तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। अगर मैं इसको ये समझता हूँ कि ये वचन मेरे लिए लिखा है तो मैं इसको ऐसे पढ़ूंगा, तू की जगह अपना नाम लगाऊंगा यहाँ पर कि Raj Massey अपनी समझ का सहारा नहीं लेना, क्योंकि ये परमेश्वर कह रहा है, परमेश्वर मुझसे बात कर रहा है वचन के द्वारा। वो मुझसे कह रहा है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, क्योंकि कोई और तो सुन ही नहीं रहा, मैं खुद अकेला इस वचन को पढ़ रहा हूँ, तो परमेश्वर मुझसे ही तो बातचीत कर रहा है, मुझसे ही तो बातचीत कर रहा है। तो क्या कह रहा है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। क्यों? क्योंकि जब हम अपनी समझ का सहारा लेने लग जाते हैं, हम भटक जाते हैं।
हम ठोकर खाते हैं, हम गिर जाते हैं, हम नुकसान में आ जाते हैं, हमें परेशानियां घेर लेती हैं, हम चिंतित हो जाते हैं, हम धोखे खाते हैं, छल में पड़ जाते हैं, कपट हमारे साथ हो जाता है, लोग हमें तुच्छ जानते हैं, ठट्ठा उड़ाते हैं और परेशान करते हैं, विरोध करते हैं, तरह तरह की फब्तियां कसते हैं। कब? जब हम अपनी समझ का सहारा लेते हैं। लेकिन जब इस वचन के अनुसार जब हम अपने जीवन को व्यतीत करेंगे, जिससे लिखा है कि तू अपनी समझ का सहारा मत लेना, ये एक आज्ञा भी है, ये परमेश्वर की आज्ञा है वचन के द्वारा कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। इसका मतलब है अगर हम अपनी समझ का सहारा ले रहे हैं तो हम आज्ञा का उल्लंघन कर रहे हैं, और आज्ञा का उल्लंघन करना दोस्तों पाप होता है। हम अपनी समझ का सहारा ना लें। दूसरा, दूसरी चीज लिखी है कि वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। Praise the Lord. अधूरे मन से नहीं, अधूरा मन परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता। आधे मन से प्रार्थना में बैठना, आधे मन से वचन पढ़ना, आधे मन से आराधना स्तुति करना, आधे मन से पर, परमेश्वर के लोगों की संगति में बैठना, ये अधूरा मन परमेश्वर को पसंद नहीं है। इसके लिए देखिए भजन संहिता 119 और उसके दूसरे पद में क्या लिखा है, ये मैं आपको बता दूं। 119 अध्याय और उसका दूसरा पद यहाँ लिखा है, क्या ही धन्य है वे जो उसकी चेतावनियों को मानते हैं और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं। अधूरे मन से नहीं, बिल्कुल बिंदास खाली होकर अपने आप को शून्य करके समय निकालकर, कोई बंदिश ना हो, कोई रुकावट ना हो, कोई व्यवधान ना हो, बिल्कुल खाली होकर, फ्री होकर परमेश्वर के पास आकर बैठ जाएं संपूर्ण मन से। प्रभु मैं और तू और कोई नहीं, बस। सबसे पहला काम तो हमें यह करना है कि अपनी समझ का सहारा नहीं लेना है। दूसरा काम हमें यह करना है कि संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना है। संपूर्ण मन से। यहाँ पर लिखा है क्या ही धन्य वे जो उसकी चेतावनियों को, यानी कि चेतावनियों को मानते हैं। चेतावनी क्या है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। इसमें एक बात छिपी हुई है, अगर अपनी समझ का सहारा लेगा तो प्रॉब्लम में पड़ जाएगा, परेशानी में पड़ जाएगा, चिंता में पड़ जाएगा। जैसे मैं कहता हूं वैसा करता चला जा। Praise the Lord. परमेश्वर कहता है ये। तो लिखा है क्या ही धन्य वे जो उसकी चेतावनियों को मानते हैं और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं। और आगे लिखा है फिर वे कुटिलता का काम नहीं करते, वो उसके मार्गों में चलते हैं। परमेश्वर के मार्गों में। भजन संहिता 119 आप पढ़ लीजिए पूरा, इसमें बहुत सारे मार्गों का जिक्र है। आज्ञा का मार्ग, विधियों का मार्ग, वचन का मार्ग, चेतावनी का मार्ग, ये सारे मार्ग इसमें लिखे हुए हैं। भजन संहिता 119 में आप पढ़ लीजिएगा बाद में।
तो लिखा है कि फिर वे कुटिलता का काम नहीं करते जो पूरे मन से परमेश्वर के पास आते हैं, क्योंकि जो अधूरे मन से आते हैं तो एक कुटिलता तो उनमें यही आ गई कि अधूरे मन से आए हैं, पास्टर के डर से आए हैं या फॉर्मेलिटी पूरी करने आए हैं, तो वो कुटिलता तो हो ही गई। लेकिन जो पूरे मन से अपने आप को शून्य करके, अपने आप को बिल्कुल फ्री करके परमेश्वर के पास आते हैं, फिर वो कुटिलता नहीं दिखाते, वो परमेश्वर के धन्य लोग होते हैं। क्या लिखा है दूसरे पद में? क्या ही धन्य है वे जो उसकी चेतावनियों को मानते हैं और पूर्ण मन से उसके पास आते हैं। फिर वे कुटिलता का काम नहीं करते, वरन उसके मार्ग में चलते हैं। कौन से मार्ग में? आइए हम देखते हैं उसको। आइए वापस चलेंगे नीति वचन तीन अध्याय और उसके पाँच और छह पद में। यहाँ लिखा है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। पहली बात मैंने आपको बता दी। दूसरी बात क्या है? वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना, मनुष्यों पर नहीं, संसार पर नहीं, अपनी काबिलियत पर नहीं, अपने रिश्तेदारों पर नहीं, अपनी मासी, दादी, बुआ, पापा, दादा, उनके ऊपर नहीं कि वो कुछ दे देंगे तो हमारा कुछ हो जाएगा। नहीं, संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना है। क्यों? क्योंकि भजन संहिता 125 अध्याय और उसका पहला पद हमें इसका एक इनाम देता है। वो कहता है कि जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं, भजन संहिता 125 का पहला पद, जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वे सिय्योन पर्वत के समान हैं, जो टलता नहीं वरन सदा बना रहता है। वो किसके समान है? पर्वत के समान। पर्वत हिलता नहीं है, आंधी आए, बाढ़ आए, कुछ भी होता रहे। जब परमेश्वर ने जल प्रलय किया सब कुछ नष्ट हो गया, लेकिन पर्वत खड़े रहे, पहाड़ खड़े रहे। और उसी में एक पहाड़ था, अरारात का पहाड़, जिस पर नूह का जहाज जाकर टिक गया। तो जब हम परमेश्वर के ऊपर पूर्ण मन से भरोसा रखते हैं तब हम पर्वत के समान हो जाते हैं। कोई हमें डिगा नहीं सकता, कोई हमें गिरा नहीं सकता। अगर हम संपूर्ण मन से नहीं, अधूरे मन से परमेश्वर के पास आएंगे तो हम गिर जाएंगे, टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, चकनाचूर हो जाएंगे, हिल जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, क्योंकि हमने कुटिलता की है। हम अधूरे मन से परमेश्वर के पास आए हैं, हमने पूरे मन से परमेश्वर के ऊपर विश्वास नहीं किया। दोस्तों, विश्वास करें, भरोसा करें तो हंड्रेड परसेंट परमेश्वर के ऊपर करें, क्योंकि सब कुछ करने वाला तो वही है। भजन संहिता सोलह अध्याय और उसके ग्यारह पद को अगर हम पढ़ें तो वहां पर देखिए क्या कहता है परमेश्वर का वचन। यहाँ कहता है कि तू मुझे जीवन का रास्ता, मार्ग दिखाएगा, तेरे निकट आनंद की भरपूरी है और तेरे दाहिने हाथ से सुख सर्वदा बना रहता है। ये सब चीजें परमेश्वर हमको देता है कब? जब हम अपनी समझ का सहारा नहीं लेते, जब हम संपूर्ण मन से परमेश्वर के पास आते हैं, अधूरे मन से परमेश्वर के पास नहीं आते। फिर हम देखते हैं नीति वचन में वापस आते हैं, जब पांच और छह पद में, छठे पद को मैं पढ़ूंगा। यहाँ लिखा है, उसी को स्मरण करके अपने सब काम करना। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत से लोग ऐसा नहीं करते।
जब आप घर से निकल रहे हैं, मान लीजिए शॉपिंग करने भी जा रहे हैं, पास की दुकान है, कोई छोटी सी दुकान पर आप गए हैं, एक समझ लीजिए कुछ भी एक छोटी सी चीज़ लेने, आप घर से प्रार्थना करके निकलिए। क्योंकि कई बार क्या होता है, बहुत सी जगह मैंने देखा है कि घर से निकले और इधर से कोई बाइक आ रही थी, टक्कर लगी और चोट लग गई, स्कूटी आ रही थी या कोई भी साइकिल भी आ रही थी तो जरा सी भी चोट बहुत ज़्यादा लगती है। तो घर से निकलते समय सबसे पहले परमेश्वर को स्मरण करें। आप शॉपिंग करने गए हैं, वहाँ से लेकर आए, जो कुछ भी लेकर आए उसे रखिए, उस पर प्रार्थना कीजिए, उस पर परमेश्वर की आशीष मांगिए। सैलरी लेकर आते हैं, सबसे पहले उसके ऊपर प्रार्थना करें, फिर किसी को भी जो भी कर्जा देना है वो दीजिए और अपने घर के खर्चे चलाइए और जो भी आपको चर्च में देना है वो कीजिए। छोटी सी छोटी बात से लेकर बड़ी से बड़ी बात, अगर आप लंबे सफ़र पर जा रहे हैं, आप अपने ही शहर में कहीं जा रहे हैं या अपने शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं या अपने देश से दूसरे देश जा रहे हैं, तो घर से निकलने से पहले परमेश्वर को ज़रूर याद करें। परमेश्वर से प्रार्थना करें, प्रभु हमारी यात्रा को सफल करना, अपने आप को और अपने सभी सामान को और अपने साथ जाने वालों को परमेश्वर के प्रभु यीशु मसीह के लहू में छिपा लें, क्योंकि ये लहू शैतान को दिखता है, हमें नहीं दिखता। शैतान उस लहू से डर के हमें छुएगा नहीं। Praise the Lord. तो लिखा है कि उसको, उसी को स्मरण करके अपने सब काम करना, कोई सा भी काम हो, <clears throat> घर में शादी है पर परमेश्वर को याद करके उसे स्मरण करके प्रार्थना करके शुरू करें। कोई व्यवसाय शुरू कर रहे हैं, परमेश्वर को स्मरण करके प्रार्थना करवा कर, प्रार्थना मीटिंग रखवा कर उस व्यवसाय को शुरू करें। जॉब पर जा रहे हैं, नई जॉब पर, तो प्रार्थना से शुरू करें, परमेश्वर को पहला स्थान दें। घर में कोई बच्चा पैदा हुआ है, संतान हुई है, तो परमेश्वर को स्मरण करें। उसकी घर में एंट्री करते समय परमेश्वर को याद करें, परमेश्वर का नाम लें, उसकी आराधना करें, प्रेयर मीटिंग रखवाएं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। लिखा है कि उसी को स्मरण करके अपने सब काम करने हैं। जब हम सुबह उठते हैं तो सबसे पहले हम परमेश्वर को धन्यवाद दें आज का दिन दिखाने के लिए। रात को सोते समय भी हम परमेश्वर को धन्यवाद दें कि उसने हमें सारा दिन सही सलामत रखा और हम बिस्तर पर सही सलामत सोने जा रहे हैं। हर एक बात में, छोटी सी छोटी बात हो चाहे बड़े से बड़ी बात हो, उन सब बातों में हम परमेश्वर को पहला स्थान दें। परमेश्वर हमें शिरोमणि बनाएगा, हमें हम परमेश्वर की दृष्टि फिर हम पर बनी रहेगी। तो पूरा मैं दोबारा पढ़ देता हूँ, पाँच और छः आयत। यहाँ लिखा है, तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। तू का मतलब आप जानते हैं कौन है, मैं जो पढ़ रहा है। Raj Massey अपनी समझ का सहारा ना लेना, परमेश्वर कहता है ये। आप अपना नाम रख के पढ़िए, कितना अच्छा लगेगा फिर।
पढ़िए अभी और लिखिए कि डैश डैश अपनी समझ का सहारा ना लेना। दूसरी बात, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना और किसी पर नहीं। प्रभु मेरा भरोसा तुझ पे है, मैं नहीं जानता, अब ये मेरी नहीं तेरी समस्या है, तू ही इसको सुलझाएगा। सुलझा देगा परमेश्वर सारी समस्याओं को, सारी चिंताओं को, दुख को, तकलीफों को, बीमारियों को परमेश्वर खुद अलग कर देगा जब हम संपूर्ण मन से उस पर भरोसा रखेंगे। तीसरी बात, उसी को स्मरण करके अपने सब काम करना, उसी को स्मरण करके अपने सब काम करना। और आखिर में देखिए क्या लिखा है, तब वो तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। और पीछे से एक वचन आएगा, मार्ग यही है, इसी पर चलो। क्यों कहेगा? क्योंकि हमने तीन बातों को अपने जीवन में पूरा किया है। पहली बात, हमने अपनी समझ का सहारा नहीं लिया। दूसरी बात, संपूर्ण मन से हमने परमेश्वर पर भरोसा किया है। तीसरी बात, हमने उसी को याद करके अपनी यात्रा को शुरू किया है, अपने सब कामों को शुरू किया है। तब पीछे से एक शब्द आएगा, जब हम दोराहे पर आकर खड़े हो जाएंगे, जब हम टी पॉइंट पर आकर खड़े हो जाएंगे, जब हम डबल माइंड हो जाएंगे कि करें तो करें क्या, तब परमेश्वर हमसे बात करेगा और कहेगा कि रास्ता ये है, इस पर चलो, मार्ग ये है, इस पर चलो। इसे कहते हैं सीधा रास्ता परमेश्वर हमको दिखाएगा। लिखा है, तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना, उसी को स्मरण करके अपने सब काम करना, तब वो तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। चाहे दाएं मुड़ना हो चाहे बाएं मुड़ना हो, वो मार्ग तो परमेश्वर का ही होगा। हमें कोई हानि नहीं होगी, कोई परेशानी, कोई चिंता, कोई दिक्कत हमें नहीं होगी। हम सही अपने गंतव्य पर पहुंचेंगे, अपने टारगेट पर पहुंचेंगे और सफलता पाकर वापस आएंगे। Praise the Lord. तीन बातें याद रखिए, अपनी समझ का सहारा नहीं लेना, पूरे मन से परमेश्वर पर भरोसा पर भरोसा रखना है और परमेश्वर को याद करके, प्रभु यीशु मसीह को याद करके ही अपने सब काम करने हैं। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि कुछ नया आज आपने सीखा है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आकर मुझे लिखिए, बताइए और इसे, इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि नया वीडियो तुरंत आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। आज का जो True Pearls में जो सवाल है वो है कि वो कौन से तीन लोग हैं जो जीवित उठा लिए गए। डिस्क्रिप्शन में जाइए, क्लिक कीजिए और जान लीजिए पंद्रह सेकंड में। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को, वचन को, बाइबल को फैलाने की। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और ये तीन बातें याद रखिए जो आज मैंने वचन के द्वारा आपको बताई हैं। Praise the Lord.